दोस्तो नए यूटूबर की सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि उनका चैनल सर्च में नहीं आता और मैं आपको बता दू कि अगर आपका चैनल सर्च में नहीं आता तो ये बहुत ही बड़ी प्रॉबलम है क्योंकि जब तक आपका चैनल सर्च में नहीं आता तब तक ये सम आपन으로 सेर्च करके देख लीजिए, चाहे जो भी चैनल है मेरे трीनो सौट्स के, यह फिर यह लॉंंग का पहले नमबर पर आता है, तो आपके चाहे एक subscriber हो, चाये 2 subscriber हो, चाये 0 subscriber हो, आपका भी channel number 1 पर search में आने लगेगा, और मैं live जब आया था तो मैंने देखा था कि बहुत सारे भाई लोग बोल रहे थे कि मेरा आप channel search करिए, मेरा आप channel चेक करिए, जब मैं check करने के लिए youonca channel search करता था तो भाया उनca channel search में ही नहीं आता था और जब आपका channel ही नहीं search में आ रहा है तो जान लीजिए आपके YouTube पर channel के रैंक होने के chances 0 के बराबर है Halo दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त संजीव और स्वागत करता हूँ आपके अपने इस channel तो चलिए मैं आपको अपने इस mobile phone से live screen recording on करके मैं आपको दो ऐसी जो setting है वो आपको दिखा देता हूँ कि जो आपको भी करना है जिससे आपका भी channel number one पर search में आने लगे तो चलिए वीडियो को start करते हैं उसके पहले अभी तक आप लोगी channel पर नय है और channel से नहीं जुड़ recording on करके सारा process दिखा देता हूँ तो मैंने screen recording on कर लिया है अब आपको क्या करना है step by step समझिएगा पहले मैं अपने channel पर जाता हूँ मेरा जैसे channel का नाम है fact word मैंने ऐसे ही एक बनाया था channel उसके लिए मैं आपको बता रहो fact word तो आप लोग जो channel create करेंगे उसके पहले आप ल task word fact word जैसे मैं search करूंगा और search करने के बाद आपको यहाँ three dot पर जाना है और यहाँ आपन को filter वाले आप्सें पर जाना है filter वाले option पर जाने के बाद आपको types में यहाँ जाकर channel seulट कर लेना और यहां से apply कर देना है ठीक, अब मैंने apply किया तो इससे क्या हुआ, मैंने types में जाकर channel सर्च किया और channel पर apply कर दिया, इससे fact world नाम के जो channel होंगे वो मेरे search list में आ जाएंगे, तो मैं देख रहा हूँ भाईया, fact world के channel बने हुए है already, जिस पर 3,23,000 subscriber, 1,93,000 subscriber इस तरीके से हैं, तो यानि कि अगर मैं इस नाम से channel बनाऊंगा, तो फिर मेरे लिए घाटा है, मेरा कोई फायदा नहीं है, आपको भी ऐसा ही करना है, अगर आपके नाम का channel कोई ऐसा बना हुआ है, जिस पर अच्छे खासे subscriber है, 1000, 2000, 3000 हों, तो आपको वो channel नहीं create करना है, क्योंकि अगर आप उस नाम से channel create कर लें हो, और उस नाम से channel बैच ना मिला हो, जो की tick mark आपको मिलता है, जैसे नाम के आगे एक tick mark लगा होता है, उस तरीके का, जब आप 1,000,000 subscriber करेंगे, तब आपको ये channel बैच मिलता है, और उसमें ये condition देखी जाती है, कि उस नाम का कोई और channel उस नाम का channel बैच ना लिया हो, तो आपको ऐसा रखना है channel का नाम, जो की ना create हो, या फिर अगर बना हो, तो उस पर भी कोई अच्छे खासे view या फिर subscriber ना हो, तो मैंने देखा fact word के नाम के channel बने है, तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं दूसरा नाम सोचूँगा, जैसे मैं सोच सकता हूँ, मेरा नाम जैस मैंने संजीव लिख लिए, तो मैं सर्च करता हूँ, संजीव के facts, क्या मेरे ये नाम है, इस नाम का कोई channel है, देख लेता हूँ, संजीव के facts, इसको मैंने सर्च कर लिया, और यहां सर्च किया, और सर्च का ऐसे आपको simple नहीं करना, जैसे मैंने ये सर्च कर लिया, और यह इन संजीयू, Facts, Sanju, Sanju, Rana 123 लेकिन कहीं पर भी Sanju के Facts नाम का चैनल आपको नहीं दिख रहा है तो इसलिए आपको 3. में जाकर टाइप्स चैनल स्रेट करकर वहां पर अपलाई करके देखना है तो मेरा देख रहा है Sanju के Facts का नाम का कोई भी चैनल नहीं है आप देख सकते ह अब मैं क्या करूँगा, इसी के नाम का चैनल बना लूँगा, तो ठीक है, तो मैं अब क्या करूँगा, आपने चलता हूँ IT Studio पर, ठीक है, तो IT Studio आपको कैसे open करना है, आपको simply जाना है, वहाँ पर मैं आपको start से बता देता हूँ, ठीक है, तो simply मैंने Google Chrome open किया है, आपको क् creator.studio, आपको देख सकते हैं, studio.youtube.com, यह आ गया है नीचे, आपको simply यही सर्च कर लेना, studio.youtube.com, जब आप creator लिखेंगे, तो यह वाला option आपको पहले सही दिख जाएगा, तो studio.youtube.com पर आपको simply क्लिक कर लेना है, और यहाँ पर जाने के बाद, आपको यह desktop mode पर select कर ल लेना है, ठीक, तो enable करने के बाद, आपका Google Chrome में, आपका YT Studio open हो जाएगा, अब आपको क्या setting करनी है, मैं आपको बताता हूँ, एक काम आपने कर लिया, कि आपको unique name आपने रख लिया, आपको हमेशा अपना unique name रखना है, जिस नाम का कोई channel ना बना हो, अच्छे खासे subscriber वा आपको unique name रखना है, आपको कभी भी ऐसा name नहीं रखना है, कि जैसे मेरा नाम है, संजीव तो मैं संजीव रख दूँगा, क्योंकि भाईया, संजीव नाम के पचासो साओ, हजारो channel बने होंगे, क्योंकि same नाम के channel बनाएंगे, तो वो search में नहीं आएगा, तो फिर जान ल आपको सेटिंग क्या करना है, वो मैं आपको बताता हूँ, जैसे मैं यहाँ आ गया, अब मैंने नाम तो देख लिया, भईया, अपना की हाँ, मेरा नाम यही होना चाहिए, तो मैंने क्या देखा था, संजीव के facts, ठीक है, तो लेकिन मेरा पहले से क्या नाम है, चलिए दि दिखा देता हूँ आपको, पहले यह open करता हूँ, नीचे जो आपको दिख रहा होगा, यह customization वाला option, यह दूसरे नंबर का, जिस पर मैंने क्लिक किया, इस पर, customization वाले पर क्लिक किया, तो यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे, तो layout, branding और basic info आता है, तो basic info पर मैं क्लिक करू आँगा, क्योंकि इस नाम के channel बने हुए हैं, तो fact word से मैं अपना नाम ये हटा लेता हूँ, और यहाँ लिख देता हूँ, संजीव के facts, ठीक है, संजीव के facts, यह मैंने नाम लिख लिया, और नाम लिखने के बादे से थोड़ा छोटा कर लेते हैं, ठीक है, और यहाँ से म के facts आ चुका है, ठीक, अब आगे आपको क्या करना है, आपने नाम तो रख लिया, यूनिक ने, अब आगे जो आपकी setting है, वो मैं आपको बताता हूँ, तो अब मैं नीचे जो आपको setting वाला icon दिख रहा है, इस पर आपको simply click करना है, यह setting वाले icon पर, ठीक है, setting वाले icon पर से पहले आपके channel का नाम डालना है, तो मेरे channel का नाम क्या है भीया, संजीव के facts, ठीक है, संजीव के facts, अब इसे यह आपको जो तीर वाला icon दिख रहा है, जो इधर side तीर बना है, इस पर click करेंगे तो यह आपका एक keyword तयार हो गया, ठीक है, संजीव के facts, अब इसे कोई क्य facts लिख सकते हैं, ठीक है, अब कोई अगर सर्च करना है, तो यह भी search कर सकता है, facts, संजीव, facts, संजीव सर्च कर सकता है, ठीक है, तो यह भी मैं यह कर देता हूँ, यह भी keyword बन गया, facts, संजीव, यानि आपको अपने नाम का, पहले same लिखने ना है, जो channel का नाम है, फिर अलग, मतलब आगे पीछे सब्द करके भी search कर सकता है, जैसे मैंने संजीव के facts है, तो fact संजीव लिख दिया, fact के संजीव भी कोई search कर सकता है, तो इसको भी आपको डाल देना है, यानि जितने तरीके से word आगे पीछे करके लोग search कर सकते हैं, वो सारे आपको channel के लिख ले जैसे मैंने संजीव के facts, संजीव के facts लिख लिख लिया, और इसके बाद fact संजीव हो गया, और इसके बाद संजीव fact भी लोग search कर सकते हैं, ठीक है, संजीव facts, ये मैंने लिख लिख लिया, तो ये मेरे जो channel name के हैं, आगे पीछे करके अलग-अलग keyword करके, पहले तो मैंने जो मेरा चैनल का नाम है, वो चैनल का नाम, इसके बाद उस चैनल में जितने keywords हैं, उसको अलग-अलग करके, और इसके बाद उस keywords को आगे और पीछे करके, जो भी लोग search कर सकते हैं, वो मैंने लिख दिया है, simply, ठीक, अब इतना आपने लिख दिया है, लगबख 5-6 keyword हो गए हैं, अब आपको simply क्या कर लेना है, अब आपको simply यहां से save कर लेना है, ठीक है, अब simply आपको यहां से save कर लेना है, तो यह मेरा हो चुका है, save, तो जो जो मैंने setting बताये हैं, यह दोनों setting आपको कर लेनी है, और यह करने के बाद आपको 24 घंटे wait करना है, 24 घंटे बाद चैनल सर्च में आने लगेगा, यह दो काम जो मैंने बताया है, यूनिक नेम और इसके बाद कीवर्ड्स जो मैंने डालने बताया हैं, यह दोनों आप काम करेंगे, आपका चैनल सर्च में आने लगेगा, और जैसे ही आपका चैनल सर्च में आएगा, आप लाइब में जानकारी वो आपको अच्छी लगी है तो बिना बोले लाइक कर दीजे क्योंकि आपका लाइक मेरे लिए मोटिवेशन रहता है साथ ही अगर अभी तक इस चैनल से आप लोग नहीं जुड़े है तो देर मत करिए नीचे जो सस्क्राइब बटन दिया गया है उस पर दवाकर बगल में जो घंटी दिया गया है उस पर दवाकर औल परसेलेट का लिजी जिससे मैं जो भी आगे वीडियो लाऊं उसका नोटि बात्रम